Hey guys, welcome back to another fitness video Guys, fitness की जब भी बात आती है तो इसमें nutrition जो है वो बहुत ही ज़ादा importance रखती है आपकी fitness journey में चाहे आप fat loss कर रहे हैं या आप muscle building कर रहे हैं दोनों में nutrition जो हो बहुत ही ज़ादा importance रखता है और nutrition में जो सबसे important चीज़ होती है वो होती है protein तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे X के बारे में X definitely बहुत ही अच्छा protein source है In fact, यह complete protein source है इसमें आपको 9 के 9 essential amino acid आपको मिल जाएंगे तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या raw X खाना safe है हमारे body के लिए या नहीं तो गाइस कच्चे इंडे खाना या पीना बहुत ही common सी बात है आपने भी absorb किया होगा बहुत सारी लोगों को कच्चे इंडे पीते होगे खास करके fitness और bodybuilding community की जो लोग है उनको आपने देखा होगा और अगर आपके घर के आसपास में कोई local gym होगा तो उसके trainer भी आपको recommend किया होगे कि कच्चे इंडे खाओ लेकिन अगर हम कच्चे इंडे की science की बात करें तो कच्चे इंडे खाना बहुत ज़्यादा बेवकूफी है क्यों उनके 3 main reason है कि क्यों आपको कच्चे इंडे नह होती है जब भी हम किसी भी protein source को अपने body में consume करते हैं तो हमारी body कितना absorb करती है उसी process को हम bio ability process करते हैं तो जैसे whey protein की जो bio ability होती है वह 100% होती है तो हमारी body जो वे protein को 100% absorb कर लेती है लेकिन raw x के अंदर जो bio ability है वो सिर्फ 50% होती है यानि कि अगर एक अंडे के अंदर अगर पका कर खाते हैं तो उसकी bio ability जो है वो 90% से ज़्यादा हो सकती है तो आपको 6 gram लगवा protein मिल सकती है तो पका कर अंडे को खाना बेतर है यह पहला reason है अगर आप channel पे नहीं है तो channel को subscribe कर ले और notification के लिए bell icon पे click करें मैं इसी तरह का nutrition और fitness related videos बनाता रहूंगा so stay tuned तो guys दूसर reason यह है कि कच्चे अंडे के अंदर cell monena नाम का एक bacteria पाया जा सकता है लेकिन इसके chances कम है एक research के अंदर पाया गया है कि 30,000 अंडे के बाद एक अंडा ऐसा होता है जिसमें यह bacteria पाया जा सकता है लेकिन अगर वो एक अंडा आपकी footy किसमत में आ जाए तो आपक से पका कर खाए यह दूसरा reason था तो guys तीसरा reason यह है कि कच्चे अंडे खाने से हमारे body की जो vitamin B3 की observation power जो होती है वो block हो सकती है लेकिन उसके लिए आपको ज्यादा कच्चे अंडे खाने परेंगे लग आट से 10 तब ही ऐसा होता है जो कि I don't think कि कोई 8 से 10 कच्चे अंडे ख बलकि आपके body को नुक्सान ही पहुंच सकता है और ना आपको पूरा protein source मिल सकता है तो क्या कच्चे अंडे खाना एक अच्छा protein source है जवाब है नहीं in fact यह आपके body को नुक्सान भी पहुंचा सकता है तो आपको यह वीडियो पसंद आई है अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें इससे थोड़ा सा मोटिवेशन मिलती है तो वीडियो को लाइक करें शेर करें अपने दोस्तों के साथ और थैंक यह सो मच फॉर वाचिंग दिस वीडि तो आपको वाचिंग